तो जो मैंने लास्ट टाइम अपने पापा की आंखों में नमी में जो मैंने महसूस किया, उस टाइम मैंने अपने चार शब्दों में, अपने अल्फाजों में उनके लिए एक छोटी सी कविता है, वो लिखी हूँ, मैं बयां करूँगी आप। अब मैं पढ़ते पढ़ते अब मैं सोने लगा हूँ, खोल के मन के मन चाहे पन्ने, अब मैं पढ़ते पढ़ते सोने लगा हूँ, शायद मैं अब बूढ़ा होने लगा हूँ, शायद मैं अब बूढ़ा होने लगा हूँ। मेरी आदत कुछ इस तरह की है कि मेरा एक मानना है कि पढ़ना एक भरना है और लिखना झलकना है, तो जब तक हम पढ़ नहीं सकते किसी चीज़ को, समझ नहीं सकते किसी चीज़ को, तब तक हम लिख भी नहीं सकते, हमें लिखने का हक भी नहीं है। और अगर हम 2000 पन्ने पढ़ते हैं तभी हम दो अक्षर दो लाइनें अपने शब्दों से अल्फा अपने अल्फाज उनको बयां कर सकते हैं। तेईस जून 2022 को डॉक्टर रितेश बंसल और डॉक्टर सुमन बंसल जी ने प्रकाशित की है।
ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ the unmute ਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਅਰਪਿੰਦਰ ਕੌਰ। ਲੇਖਕ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿੰਨੀ ਆਸਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਲੇਖਕ ਹੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਲਪਨਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹੀ ਕਹਾਣੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ sakshi ਭੱਟ ਦੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ, ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਮੇਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਦਿਲ ਕੇ ਅਹਿਸਾਸ। ਆਪਣੇ ਅਲਫਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਕੀ ਕਾਰਨ ਰਹੇ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੈਮ।
ਸਤ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ मैम, कैसे मैम?
ਵਧੀਆ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ। ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ ਮੇਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਦਿਲ ਕੇ ਅਹਿਸਾਸ ਜਿਹੜੀ ਪਬਲਿਸ਼ ਹੋਈ ਆ ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
मैम मेरी जो ये बुक है, पहली बुक है मेरी, mere alfaaz Dil Ke Ehsaas, ये तेईस जून 2022 को डॉक्टर रितेश बंसल और डॉक्टर सुमन बंसल जी ने प्रकाशित की है और उन्होंने मुझे प्रेरणा दी है कि मैं आगे भी बहुत अच्छा लिख सकती हूँ और उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिए कि मैं अब फिर से अपना सपने को दोबारा कर सकती हूँ, क्योंकि मुझे दोबारा से मौका मिला है मेरे सपने को पूरा करने में, क्योंकि मेरे घर के कुछ हालात ठीक ना होने के कारण मैंने अपने सपने को ऐसे ही थोड़ा जा स्टॉप कर दिया था। ठीक है, तो फिर से मुझे किस्मत ने मौका दिया और मैं इस चीज़ के लिए बहुत खुश हूँ कि मेरी किताब mere alfaaz Dil Ke Ehsaas मेरे शब्दों से बयां हुई है।
ਮੇਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਦਿਲ ਕੇ ਅਹਿਸਾਸ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਬੁੱਕ ਦਾ ਟਾਈਟਲ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਇਸ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀ ਖਾਸ ਆ?
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ जो मेरी ज़िंदगी में मैंने जो संघर्ष देखा है, ठीक है जी, जो मैंने मेरी ज़िंदगी में मैंने संघर्ष देखा है, जिन कठिनाइयों से मैं गुजरी हूँ, जो मैंने अपने जीवन में जिस मोड़ को मैंने देखा है, उतार चढ़ाव मेरे जीवन में हुआ है, उसी के आधार पर मैंने इस बुक को लिखा है। और इसका मुख्य कारण, मुख्य जिक्र मैंने इसमें अपने पिताजी का किया है, क्योंकि मुझे अपने पिताजी से बहुत लगाव था, उनसे बहुत प्यार था और अभी भी है। और आज वो मेरे जीवन में नहीं है, लेकिन वो उनका आशीर्वाद हमेशा मेरे साथ है।
ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਪਾ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ, ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਪੂਰੀ ਸਪੋਰਟ ਆਈ?
हाँ जी, हाँ जी, मैं जब ब- बचपन में लिखती थी तो मैं लिखती रहती थी डायरी वगैरह कुछ ना वगैरह, जैसे अपना खाली टाइम स्कूल से आना, घर के काम निपटा के, तो मेरे को लिखने का बहुत शौक़ था बचपन से ही, किताबें पढ़ने का बहुत शौक़ था। तो एक दिन मेरे पापा ने देखा मेरे को कि ये क्या लिखती रहती है, तो उन्होंने मेरी डायरी पढ़ी और उन्होंने मुझसे पूछा कि बेटा बहुत अच्छा लिखते हो, आ, आगे क्या करना चाहते हो? तो मैंने कहा पापा मेरा सपना एक लेखिका बनने का है। और मेरे पापा ने कहा कि मेरा आशीर्वाद हमेशा तेरे साथ है और जितना मुझसे होएगा मैं उस चीज़ में आपका सहयोग करूँगा।
ਤੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਪਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋਊਗੀ, ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਸਪ- ਸੁਪਨਾ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ।
हाँ जी, हाँ जी, वो बहुत खुश हो रहे हैं, जहाँ भी हैं, जिस भी रूप में हैं, उन्हों का आशीर्वाद ही मेरे साथ है और उन्हों का आशीर्वाद ही आज मुझे इस यहाँ तक ले पाया है, यहाँ तक मैं आ पाई हूँ। उन्हीं के आशीर्वाद की कृपा दृष्टि है और मेरे ठाकुर जी की कृपा दृष्टि है जो मैं आज इस मुकाम पे पहुँची हूँ अपने जीवन में।
ਤੇ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈ?
ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਬ੍ਰਦਰ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੈ और मेरी छोटी सिस्टर है और मैं हूँ। और
ਛੋਟੀ ਸਿਸਟਰ ਦੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਮੰਮਾ ਮੇਰੇ ਹਨਾ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਗਏ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਪਾ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਹਨਾ, ਪਾਪਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਗਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ।
हाँ जी, हाँ जी, जब मेरे मम्मा एक्सपायर हो गए थे तब मैं नौ साल की थी, आठ नौ साल की थी और मेरी बहन दो ढाई साल की थी। और पापा और मेरे भाई नीचे मंदिर में, हम गांव में रहते थे तो नीचे मंदिर में आए चंडीगढ़ में, तो मंदिर में रहते थे, तो गांव में रह, मैं रहती थी, मेरी बहन और मेरी दादी जी। तो मैंने ही अपनी बहन को अपनी बच्ची वांगू पाला है, शुरू से ही पाला है। और मुझे अपनी पढ़ाई भी छोड़नी पड़ी इस कारण से, क्योंकि बचपन में ही मेरे पापा चाहते थे कि मैं एक कथावाचक बनूं, जिसके लिए उन्होंने मुझे गुरुकुल द्रोणस्थली आर्य कन्या गुरुकुल देहरादून में पढ़ने के लिए भी डाला था। परंतु घर के कुछ हालात ठीक ना होने के कारण मेरा ध्यान उस तरफ से हट गया और मुझे पढ़ाई छोड़नी पड़ी। और पर मैंने कभी पढ़ना नहीं छोड़ा, किताबें पढ़ना नहीं छोड़ा, किताबों से मुझे बहुत लगाव था और आज भी है, बिना पढ़े तो मुझे आज भी नींद नहीं आती है, ठीक है जी। तो मेरी आदत कुछ इस तरह की है कि मेरा एक मानना है कि पढ़ना एक भरना है और लिखना झलकना है। तो जब तक हम पढ़ नहीं सकते किसी चीज़ को, समझ नहीं सकते किसी चीज़ को, तब तक हम लिख भी नहीं सकते, हमें लिखने का हक भी नहीं है। और ठीक है जी, तो मैं मतलब कि पढ़ने से पढ़, लिखने के लिए पहले पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तो वो चीज़ मैं मानती हूँ उस चीज़ को। अगर हम दो हज़ार पन्ने पढ़ते हैं तभी हम दो अक्षर दो लाइनें अपने शब्दों से अल्फा अपने अल्फाज उनको बयां कर सकते हैं। और मेरा सपना भी था कि मैं एक लेखिका बनूं और आज मेरे माता पिता के आशीर्वाद की कृपा दृष्टि से, मेरे ठाकुर जी की कृपा से और मेरे सभी डॉक्टर महान अनुभव जो भी हैं, मेरे डॉक्टर स्पायरल में सभी डॉक्टर जी, उनकी आशीर्वाद से मेरा सपना ही पूरा हुआ है और मैं बहुत खुश हूँ इस चीज़ के लिए।
ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਯੂਥ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ books ਵਗੈਰਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਹੀ ਐਕਟਿਵ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਬਚਪਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬਹੁਤ books ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ books ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ।
हाँ जी, देखो जी, मेरा मानना ऐसा है कि मैं मानती हूँ कि आजकल इंटरनेट पे सब कुछ जुड़ा हुआ है। लोग किताबें पढ़ना किताबें पढ़ना तो दूर, किताबें देखना ही पसंद नहीं करते हैं ना जी। लोगों के पास टाइम ही नहीं है, सभी बहुत बिजी हैं अपनी लाइफ में। लेकिन मैं उनसे यही कहना चाहूँगी, छोटे से अपना संदेश उनको यही देना चाहूँगी, किताबें पढ़ना चाहिए। अगर हम अपने दो अक्षर पढ़ सकते हैं, अपने किताबें पढ़ सकते हैं, तो ही हम अपनी ज़िंदगी में भी उस चीज़ को समझ सकते हैं कि उनमें क्या लिखा है, उनसे हमें ज्ञान ही मिलेगा, है ना जी। तो जो मतलब कि लेखकों की किताब में जो भी सभी लेखक जितने भी अपने, तो उनसे हमें कुछ ना कुछ ज्ञान के मोती ही प्राप्त होंगे। और मेरा मानना ये कि किताबें पढ़ना चाहिए, वो ज़रूरी है सबके लिए। तो हमारे ही स्टाफ में मेरे सहकर्मी का किसी का जन्मदिन था, तो मैंने उनको ऐसी अपने दो अल्फाज सुनाए थे। तो पीछे डॉक्टर रितेश महाजन सर खड़े थे, तो उन्होंने सुनी, तो उन्होंने बोला कि बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा लिखती है, बहुत अच्छा बोलती है। तो मेरे जो सहपाठी सह कर्मचारी थे मेरे, तो उन्होंने भी बोला सर को, डॉक्टर साहब को, सर ये बहुत अच्छा लिखती है, बहुत अच्छा अपने अल्फाज में बयां करती है। तो सर ने मुझे प्रेरित किया और सर ने मुझे उसी टाइम बोला जस्ट कि क्या आप मुझे पच्चीस कविताएं लिख के दे सकते हो, डॉक्टर रितेश महाजन सर ने बोला। तो मैंने बोला क्यों नहीं सर, एक मिनट के लिए तो मैंने एक, एकदम मतलब घबरा सी गई, मुझे लगा कि शायद मेरा सपना है और मेरे को मेरे, मेरे लिए सपना है कि ये कोई हकीकत है कि कोई सपना है ना जी, क्योंकि मैं बहुत खुश हुई कि मेरा सपना पूरा करने का मौका मिल रहा है। और मैंने बोला क्यों नहीं सर, मैं ज़रूर दे सकती हूँ। तो मैंने दो महीने के अंदर अंदर उनको अपने विचार, अपने अल्फाज और अपने डैडी से मुझे बहुत लगाव था, उनके बारे में जो कुछ भी लिखा मैंने इस बुक को, मैंने उनको डायरी अपनी लिख के दी और उन्होंने ही मेरी बुक को सारा प्रिंट कराया, सारा खर्चा वगैरह सब कुछ उन्होंने कराया है। और आज तेईस जून 2022 को डॉक्टर सुमन बंसल जी के हाथों से प्रकाशित हुई है मेरी बुक और मैं उस चीज़ के लिए बहुत खुश हूँ जी। और मैं आगे भी लिखना चाहती हूँ और आगे भी लिख रही हूँ और नेक्स्ट बुक मेरी परमात्मा की कृपा से मेरी नेक्स्ट बुक बहुत जल्दी रिलीज हुई।
ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕ mere alfaaz dil ke ehsaas cup and kitaab ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ।
हाँ जी, हाँ जी, वहाँ तभी जो नीरू मैम अपने cup एंड किताब में, वहाँ पे उनका संपर्क भी मुझे डॉक्टर साहब ने ही दिया था। तो मैं वहाँ पे गई, मैम ने मेरा मेरे को पूछा, जो मेरे को आप पूछ रहे हो मेरी बुक के बारे में पूछा, मैंने उनको बताया मैम को, तो मैम ने बोला ठीक है आप मुझे अपनी दस बुकें दे जाओ और मैं आपको यहाँ का आप मेरे को लोगों को अपना प्रकाशित का जो भी अपना बुक का जो भी देना है तो दे देना, तो मैं यहाँ से आपका वो कराऊंगी। तो उन्हीं के थ्रू, उन्हीं के ज़रिए मैं आज आपसे मिल रही हूँ। ये मैं नीरू मैम का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ कि ऐसे लोग बड़े किस्मत से मिलते हैं और शायद मैंने कुछ अच्छे कर्म किए हैं जो मुझे सभी इन्हें डॉक्टर जनों का और मैम का और आप लोगों का सहयोग मिल रहा है, क्योंकि आप लोगों का बस मैं परमात्मा का ही अपने ऊपर कृपा दृष्टि समझती हूँ, है ना जी, क्योंकि मुझे दोबारा से मौका मिला है मेरी लाइफ में और मैं इस चीज़ के लिए बहुत खुश हूँ।
ਤੇ ਅੱਗੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੋਰ books ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ।
हाँ जी हाँ जी, मैं नेक्स्ट बुक अपने उत्तराखंड के बारे में लिख रही हूँ और अपनी गौ गौ माता के ऊपर लिख रही हूँ। जो आजकल गौ मा गाय ਨੂੰ बीमारी जो लग रही है ना जी, ਉਹਦੇ बारे में मैं लिख रही हूँ और अपने उत्तराखंड के बारे में मैं लिख रही हूँ जी। वो बहुत जल्दी मेरी आप लोगों के समक्ष।
ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਨਿਤੇਸ਼ ਮਹਾਜਨ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅ, ਸਾਕਸ਼ੀ ਨਾਲ ਕਦੋਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੁੱਕ ਪਬਲਿਸ਼ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ।
ਮੈਮ ਸਾਕਸ਼ੀ ਨਾ ਸਾਡੇ ਕਲੀਨਿਕ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਫਟਰ ਪ੍ਰੀਟੀ ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ ਕੋਈ 5-6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਕੁਝ ਲਿਖਦੀ ਹੈ, ਜਸਟ ਕਿ ਕੁਝ ਲਿਖਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਈ ਟੋਲਡ ਹਰ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹੜੀ ਜੋ ਵੀ ਤੂਨੇ ਕਾਪੀ ਲਿਖੀ ਹੈ ਉਹ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਕਾਪੀ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਉਹ ਕਾਪੀ ਮੇਰੇ ਬੈਗ 'ਚ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਨਹੀਂ ਕੋਈ 6-7 ਮਹੀਨੇ ਪਈ ਰਹੀ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਨੇ ਇੱਧਰ ਆਜ਼ਾਦ ਪ੍ਰਿੰਟਰ ਵਾਲੇ, ਕਾਫੀ ਪੁਰਾਣੇ ਲੋਕ ਹੈ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕੁਝ ਕਰੋ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ। ਤੇ ਉਸ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਇਹ 90 ਰੁਪਏ ਉੱਨੀ 19 ਰੁਪਏ ਤੇ 80 ਪੈਸੇ 'ਚ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਛਾਪ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਮਿਨੀਮਮ ਕਾਸਟ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਇਹਨੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਸੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇਹਨੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਜਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਕੇ ਸੱਟਤੀਆਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ, ਉਹ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੁਣ। ਤੇ ਜੋ ਬਚੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਛਾਪਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਕੁੜੀ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਤੋਂ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਪੂਜਾ ਪਾਠ ਦੀ ਤਰਫ ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹੜੀ ਆਏਗੀ ਉਹ ਵੇਦਾ ਵੈਦਿਕ ਜਿਹੜੇ ਉੱਧਰ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਗ੍ਰੰਥ ਵਗੈਰਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਏਗੀ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਜੇ ਟਿਊਸ਼ਨ ਵੀ ਲਗਵਾਉਂਦਾ ਹਿੰਦੀ ਦੀ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਜੋ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੀ ਐਬਸੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਲਿਖੀ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੋਟੇ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹੀ ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਵੀ ਕੁਝ ਹੋ ਜਾਏ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ। That is thank you.
Thank you so much sir. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਮੇਰਾ ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਗਾਵ ਸੀ ਹਨਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਆਪਣੇ ਪਾਪਾ ਲਈ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੇ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ?
हाँ जी बिल्कुल जी। जब मेरे पापा ਨੂੰ 2017 में मेरे पापा ਨੂੰ कैंसर ਸੀ और मेरे को पता लगा पीजीआई तो डॉक्टर चावला थे, तो उन्होंने मेरे को बताया कि आप पेशेंट को मत बताना। तो मैंने कहा ठीक है डॉक्टर साहब, लेकिन मेरे को उस टाइम मेरे मुझे ऐसा लगा ये वर्ड सुन के ही कैंसर की मेरे पापा को कैंसर, उस टाइम मैं थोड़ा कमज़ोर पड़ गई और फिर मैंने कैसे ना कैसे करके अपनी हिम्मत बनाई और मैं बाहर आई इमरजेंसी में अपने पापा के पास। मैंने कहा पापा जी आपको कुछ नहीं, आप घर चलते हैं। तो मैंने कहा पापा कुछ नहीं, आपको ठीक हो जाओगे आप। तो मेरे पापा ने हंसे और मेरी तरफ को देखा और उन्होंने मेरी हिम्मत बढ़ाई कि हाँ ठीक है बेटा मैं ठीक हूँ, ओके। लेकिन ऑलरेडी मेरे पापा को चार साल पहले से ही पता था कि उनको कैंसर है, ठीक है जी। ऑलरेडी मेरे पापा को पता ਸੀ कि उनको कैंसर है और वो हमसे छुपाना चाहते थे कि मेरी बेटियों को पता ना लगे, मेरे बेटे को पता ना लगे, क्योंकि वो कमज़ोर पड़ जाएंगे, है ना जी। तो मैंने मैं भी ये चाहती थी कि मेरे पापा को पता ना लगे, क्योंकि एक पेशेंट को जब पता लगता है कि कैंसर है तो वो पहले ही टूट जाता है, पहले ही बीमारी से टूटता है, उसको सुनकर और और टूट जाता है ना। तो जो मैंने लास्ट टाइम अपने पापा की आंखों में नमी में जो मैंने महसूस किया, उस टाइम मैंने अपने चार शब्दों में, अपने अल्फाजों में उनके लिए एक छोटी सी कविता है वो लिखी हूँ, मैं बयां करूँगी आपको।
अब मैं पढ़ते पढ़ते अब मैं सोने लगा हूँ, खोल के मन के मन चाहे पन्ने, अब मैं पढ़ते पढ़ते सोने लगा हूँ, शायद मैं अब बूढ़ा होने लगा हूँ, शायद मैं अब बूढ़ा होने लगा हूँ। पहले से ज़्यादा फुर्ती नहीं मेरे बदन में, दो कदम चलकर भी अब थकने सा लगा हूँ, शायद मैं बूढ़ा होने लगा हूँ, शायद मैं अब बूढ़ा होने लगा हूँ। पहले से ज़्यादा भूख नहीं लगती अब, बस ज़िंदा रहने के लिए दो चार दाने चुनने लगा हूँ। आँखों से कम हो गया है दिखना, कानों से भी अब ऊँचा सुनने लगा हूँ, शायद मैं बूढ़ा होने लगा हूँ, शायद मैं बूढ़ा होने लगा हूँ। बस सब अब मेरे अपने मेरे पास रहें, ऐसी कामना मैं मन ही मन करने लगा हूँ। बस खोल के मन के मन चाहे पन्ने, पढ़ते पढ़ते अब मैं सोने लगा हूँ, शायद मैं बूढ़ा होने लगा हूँ। जाना तो इस पार से उस पार सबने है, बस चलते चलते चला जाऊँ। जाना तो इस पार से उस पार सबने है, बस बिस्तर पे पड़ने से डरने लगा हूँ। चलते चलते बस चला जाऊँ, यही प्रार्थना मैं अपने ठाकुर जी से अब करने लगा हूँ, यही प्रार्थना मैं अपने ठाकुर जी से करने लगा हूँ। खोल के मन के मन चाहे पन्ने, पढ़ते पढ़ते मैं सोने लगा हूँ, सोने लगा हूँ, शायद मैं बूढ़ा होने लगा हूँ, शायद मैं बूढ़ा होने लगा हूँ।
ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ। ਇਹ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਹਰੇਕ ਬੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਹੋਊਗੀ ਇਹ ਪੋਇਮ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਕਾਫੀ ਮਤਲਬ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਆਪਣੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਇਸ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੀ ਦਾ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਲੋਗੋ ਵੀ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਮੇਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੀ ਦੇ ਰਾਧਾ ਜੀ ਬਾਰੇ?
हाँ जी, हाँ जी, मैं ठाकुर जी को बहुत मानती हूँ, श्री राधा कृष्ण को मैं बहुत मानती हूँ और मेरे को उनका एक भजन है जो मुझे हिम्मत देता है। अब गिरते हुए तो मैंने तेरा नाम लिया है, जब थाम लिया है तूने हाथ मेरा, तो मैंने तेरा नाम लिया है, तेरा नाम लिया है। ठाकुर जी के लिए मेरा ये भजन है, पर इसकी मैं दो लाइन ही आपको सुनाना चाहूँगी। जब गिरते हुए मैंने तेरा नाम लिया है, गिरने न दिया तूने मुझे थाम लिया है, गिरने न दिया तूने मुझे थाम लिया है। किशोरी कुछ ऐसा, श्री राधे कुछ ऐसा इंतजाम हो जाए, जुबां पे बस राधे राधे तेरा नाम हो जाए, श्री राधे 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 जय।